Hello friends, welcome to my study time. आज के इस वीडियो में हम IGNOU B.Ed Entrance Exam के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो अगर आप IGNOU B.Ed Entrance Exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो my study time YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। ये जो IGNOU B.Ed previous year entrance question है, इसका एक सीरीज मैं बना रहा हूँ। तो इससे पहले मैं दो वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके ये कंप्लीट सीरीज आप देख सकते हैं। आज के इस वीडियो का हमारा जो टॉपिक है वो है एजुकेशनल एंड जनरल अवेयरनेस। और IGNOU B.Ed Entrance Exam के अंदर जो educational and general awareness portion होता है ये सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है, यानी ये जो educational and general awareness portion होता है वो थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू होता है। तो देख लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, Kisan Diwas is celebrated on dash. तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि किसान दिवस कब मनाया जाता है। तो ऑप्शन में दिया गया है October twenty third, December twenty third, November twenty third and September twenty third. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number second, December twenty third. December twenty third को किसान दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है a bunch of old letters was written by dash. तो यहाँ पर दिया गया है a bunch of old letter ये किसके द्वारा लिखी गई थी। तो ऑप्शन में दिया गया है जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, अब्दुल कलाम, मोरारजी देसाई। तो इसका राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ने a bunch of old letter लिखा था। तो ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा आपका राइट आंसर। एपीजे अब्दुल कलाम जी का ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है? एपीजे अब्दुल कलाम जी का ऑटोबायोग्राफी का नाम है विंग्स ऑफ फायर। ठीक है, यह है एपीजे अब्दुल कलाम जी का ऑटोबायोग्राफी का नाम। और महात्मा गांधी जी का ऑटोबायोग्राफी का नाम है the story of the story of my experiment with truth. ठीक है, ये है महात्मा गांधी जी का ऑटोबायोग्राफी का नाम। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन नंबर 33 में पूछा गया है who is known as man of destiny. तो मैन ऑफ डेस्टिनी किसे कहा जाता है? ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है Adolf Hitler, George Bernard Shaw, Napoleon and Shakespeare. तो यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन में बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन में पूछा गया है who is known as man of destiny, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड नेपोलियन। अगर क्वेश्चन में पूछा जाता मैन ऑफ डेस्टिनी ये जो है इस प्ले को किसने लिखा है, मैन ऑफ डेस्टिनी नाम का एक प्ले भी है, इस प्ले को किसने लिखा है, तो आपका राइट आंसर होता जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, who is known as man of destiny, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, नेपोलियन। ऑप्शन थर्ड हो जाएगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है mission innovation aims to dash. Mission innovation जो है इसका एम्स क्या है, ठीक है, इसका लक्ष्य क्या है। ऑप्शन में दिया गया है accelerate clean energy innovation to address climate change, promote indigenous development of nano satellites, adopt new methods of agriculture, adopt new methods of water harvesting. तो जो मिशन इनोवेशन है इसका एम्स क्या है, accelerate clean energy innovation to address climate change. तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा आपका राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है who was the viceroy at the time of quit India movement. तो क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान इंडिया में वाइसरॉय कौन था? क्विट इंडिया यानी 1942 के टाइम इंडिया में वाइसरॉय कौन था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number four Lord Linlithgow. Option number four हो जाएगा right answer. Lord Warren Hastings के बारे में आप जानते हैं, ये इंडिया के first governor general of Bengal थे। ठीक है, लॉर्ड डलहौसी के दौरान इंडिया में रेलवेज का डेवलपमेंट हुआ था, रेलवेज। ठीक है, लॉर्ड कर्जन किससे रिलेटेड है? लॉर्ड कर्जन बंगाल पार्टीशन से रिलेटेड है, बंगाल पार्टीशन। ठीक है, जो कि 1905 में हुआ था। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, Lord Linlithgow. Question number 36 में पूछा गया है red line campaign started by India is related to which of the following field. तो इंडिया में जो रेड लाइन कैंपेन स्टार्ट किया गया था वो किससे रिलेटेड है? ऑप्शन में दिया गया है fencing of Indo Pakistan border, zero open defecation, curb irrational use of antibiotics, zero corruption. तो जो रेड लाइन कैंपेन है ये रिलेट करता है curb irrational use of antibiotic. तो इंडिया में एंटीबायोटिक का ज़्यादा यूज होने लगा था, तो इसे कम करने के लिए रेड लाइन कैंपेन इंडिया में स्टार्ट हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है The union budget is presented under which article of the constitution of India. तो इंडिया का जो यूनियन बजट है वो किस आर्टिकल के अंडर में आता है? ठीक है, तो ऑप्शन में दिया गया है 110, 111, 112 एंड 113। तो ये जो यूनियन बजट होता है ये आता है 112 आर्टिकल नंबर के अंडर। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, जो कि है आर्टिकल 112। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि है क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 में पूछा गया है when was the Indian post office act passed. तो क्वेश्चन में पूछा गया है इंडियन पोस्ट ऑफिस एक्ट कब पास हुआ था। तो ऑप्शन में है 1853, 1852, 1898, 1854। तो इंडियन पोस्ट ऑफिस एक्ट जो है वो 1898 में पास हुआ था। तो राइट आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री बन जाएगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? Question number 39, which event occurred first in India's independence struggle. तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि इंडिया का जो इंडिपेंडेंस स्ट्रगल्स है उनमें से कौन सा फास्ट हुआ था। तो ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया गया है, Simon commission, non cooperation movement, Gandhi Irwin pact, Tripura Adhiveshan of Congress. तो इसे एक एक करके देख लेते हैं। जो साइमन कमीशन है वो इंडिया आया था 1928 में, ठीक है। उसके बाद जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुआ था वो हुआ था 1920 से लेकर 22 तक हुआ था, 1922 तक। उसके बाद जो गांधी इरविन पैक्ट है वो 1931 में हुआ था। और जो त्रिपुरा अधिवेशन ऑफ कांग्रेस है ये हुआ था 1939 में। तो आप देख सकते हैं इंडिया का जो फ्रीडम स्ट्रगल है, इंडिपेंडेंस के लिए जो स्ट्रगल है, उससे सबसे पहला क्या हुआ था? नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुआ था यहाँ पर इस ऑप्शन में से, ठीक है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, जो कि है non cooperation movement. Next question देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी कहता है the concept of public interest litigation originates in dash. तो जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन है वो किस कंट्री से ओरिजिनेट हुआ था, ठीक है। तो ऑप्शन में दिया गया है UK, Canada, USA, South Africa. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यूएसए, जो कि है ऑप्शन नंबर थ्री में। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ यूके का कैपिटल क्या है। यूके का कैपिटल है लंदन, ठीक है। कनाडा का कैपिटल क्या है? ओटावा, ओटावा। यूएसए का कैपिटल क्या है? वाशिंगटन, वाशिंगटन। साउथ अफ्रीका का कैपिटल क्या है? तो साउथ अफ्रीका का कैपिटल, तीन कैपिटल हैं साउथ अफ्रीका के। कितने कैपिटल हैं? तीन कैपिटल। सबसे पहला जो कैपिटल होता है वो होता है एक एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल, एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल, ठीक है, जो कि है एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल क्या है? प्रिटोरिया है, ठीक है। उसके बाद सेकंड में होता है लेजिस्लेटिव कैपिटल, जो कि है केप टाउन। उसके बाद जो थर्ड कैपिटल होता है वो होता है जुडिशियल कैपिटल, जो कि है ब्लूमफॉन्टेन। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए साउथ अफ्रीका के तीन कैपिटल होते हैं, एक होता है एडमिनिस्ट्रेटिव, उसके बाद लेजिस्लेटिव, उसके बाद जुडिशियल। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है the country which lift a tax on WhatsApp and Facebook in the year 2018 is dash. तो कौन से कंट्री है जो कि 2018 में व्हाट्सएप एंड फेसबुक के ऊपर टैक्स लगाया था? ठीक है, तो ऑप्शन में दिया गया है युगांडा, ज़ैम्बिया, जिम्बाब्वे, टंजानिया। तो 2018 में जिस कंट्री ने फेसबुक एंड व्हाट्सएप के ऊपर टैक्स लगाया था वो है युगांडा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। तो क्यों लगाया था यहाँ पर? तो युगांडा का जो डेथ था, जो उसके ऊपर ब्याज था वो बढ़ हो, बढ़ गया था, जो नेशनल डेट था वो बढ़ गया था। तो इसे कम करने के लिए वो डिफरेंट सोर्स से वो इनकम खोज रहा था। तो इसीलिए वो क्या किया, व्हाट्सएप एंड फेसबुक के ऊपर टैक्स लगाया। और एक रीज़न था कि व्हाट्सएप के ऊपर क्या हो रहा था, जो फॉल्स गॉसिपिंग है वो बढ़ गया था। तो इसीलिए युगांडा ने 2018 में व्हाट्सएप एंड फेसबुक के ऊपर टैक्स लगाया था। ठीक है, तो युगांडा का कैपिटल क्या है? युगांडा का कैपिटल है कंपाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 42 है, according to the World Bank which country remained the top recipient of remittance in 2018। तो वर्ल्ड बैंक के हिसाब से इनमें से कौन से कंट्री है जो कि 2018 में सबसे ज़्यादा पैसा मिला था वर्ल्ड बैंक की तरफ से? ठीक है, तो ऑप्शन में दिया गया है इंडिया, चाइना, मैक्सिको, फिलिपाइन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इंडिया, जिसे 2018 में सबसे ज़्यादा रेमिटेंस मिला था। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 में पूछा गया है the Tropic of Capricorn does not passes through dash. तो यहाँ पर चार कंट्री के नेम दिए गए हैं और किस कंट्री के बीच में ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पास नहीं करता पूछा गया है। तो इससे पहले हमें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को जानना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये अगर मान लो इक्वेटर है, इक्वेटर, ठीक है, तो इसके ऊपर जो लाइन होता है उसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहते हैं, उसके नीचे इक्वेटर के नीचे जो लाइन होता है उसे कहते हैं हम कैप्रिकॉर्न, लाइन ऑफ कैप्रिकॉर्न या फिर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। ठीक है, तो कौन से कंट्री है जिसके थ्रू ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है ये पास नहीं करता? और ये जो चारों कंट्री है ये साउथ अमेरिका कंटिनेंट के कंट्रीज हैं। तो क्या क्या है? अर्जेंटीना, बोलिविया, ब्राज़ील, चिली। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर 2 है, बोलिविया के थ्रू जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है ये पास नहीं करता। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है Similipal tiger reserve is situated in the state of dash. तो सिमिलीपाल का जो टाइगर रिजर्व है वो कौन से स्टेट में है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या है? उड़ीसा, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल, कर्नाटक। तो सिमिलीपाल टाइगर रिजर्व है जो है वो उड़ीसा स्टेट में है, सिचुएटेड है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन जो कि है उड़ीसा। ठीक है, अब देखते हैं 45 question, 45 number question, in which state is Silent Valley situated. तो साइलेंट वैली जो है वो कौन से स्टेट में सिचुएटेड है? तो ऑप्शन में देखते हैं तमिलनाडु, आसाम, केरला, अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं और साइलेंट वैली किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो इसका राइट आंसर है केरला। केरला के अंदर साइलेंट वैली है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number three, Silent Valley Kerala में है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 में पूछा गया है a document called the future we want relates to which of the following organisation. तो यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट है जिसका नाम है द फ्यूचर वी वांट. तो ये जो डॉक्यूमेंट है ये किस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेट करता है? तो नीचे चार ऑर्गेनाइजेशन के नाम दिए गए हैं। सबसे पहला है United Nation Conference on Sustainable Development, उसके बाद है ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी, उसके बाद है United Nations Framework Convention on Climate Change, option number four में है कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। तो ये जो डॉक्यूमेंट है द फ्यूचर वी वांट, ये रिलेटेड रिलेट करता है United Nation Conference on Sustainable Development. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका राइट आंसर, जो कि है United Nations Conference on Sustainable Development. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 पूछा गया है the Spratly Island are located in which of the following seas. तो जो स्पार्टली आइलैंड्स हैं वो किस सीज में देखने को मिलते हैं? ठीक है, तो ऑप्शन में दिया गया है the Caspian Sea, the Black Sea, the Mediterranean Sea, the South China Sea. तो जो स्पार्टली आइलैंड है वो देखने को मिलता है कहाँ पर? द साउथ चाइना सी में। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा यहाँ पर आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है Tapti river originates from which district of Madhya Pradesh. जो ताप्ती रिवर है वो मध्य प्रदेश के कौन से जिला में से ओरिजिनेट होता है, यानी सृष्टि होता है। ठीक है, तो ऑप्शन में दिया गया है Betul district, Chhindwara district, Balaghat and Hoshangabad. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है जो ताप्ती रिवर होता है वो ओरिजिनेट होता है बैतूल डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा यहाँ पर आपका राइट आंसर, बैतूल डिस्ट्रिक्ट से ताप्ती रिवर ओरिजिनेट होता है।
क्वेश्चन नंबर 49 में पूछा गया है which of the following monuments in India is not a world heritage. तो इनमें से कौन सा मॉन्यूमेंट्स जो है वो वर्ल्ड हेरिटेज के लिस्ट में नहीं आता है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, फतेहपुर सिकरी, अजंता एंड एलोरा, खजुराहो, जंतर मंतर इन दिल्ली। तो ये जो वर्ल्ड हेरिटेज होता है वो किसके द्वारा सिलेक्ट किए जाते हैं? वो यूनेस्को द्वारा सिलेक्ट किए जाते हैं। ठीक है, यूनेस्को किस बेसिस पर ये सिलेक्ट करता है? ये हिस्टोरिकल, कल्चरल, साइंटिफिक, इस, इस तरह के जो सिग्निफिकेंस होते हैं इसके बेसिस पर वर्ल्ड हेरिटेज के तौर पर उसे सिलेक्ट किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन है इनमें से ये जो फर्स्ट तीन है इनको वर्ल्ड हेरिटेज का जो सर्टिफिकेट है ये दिया गया है, लेकिन जंतर मंतर इन दिल्ली जो है इसे वर्ल्ड हेरिटेज के तौर पर शामिल नहीं किया गया है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर 4 बन जाएगा यहाँ पर इसका राइट आंसर। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 50 में पूछा गया है life divine is written by dash. तो लाइफ डिवाइन एक बुक है, ये किसके द्वारा लिखा गया था? तो ऑप्शन में है अरविंद घोष, वीवी गिरी, अमृत, अमृता प्रीतम, वी डी सावरकर। तो जो लाइफ डिवाइन बुक है ये लिखा गया था अरविंद घोष के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा आपका राइट आंसर। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 51 में पूछा गया है which writ is issued by the high court to the lower courts to stop legal action. तो यहाँ पर हाई कोर्ट से लोअर कोर्ट को कौन सा रिट इशूड किया जाता है जो कि लीगल एक्शन को रोकता है। ठीक है, तो ऑप्शन में दिया गया है habeas corpus, quo warranto, prohibition, certiorari. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option number 3 prohibition. Option number 3 इसका राइट आंसर है, जो कि अपर कोर्ट से लोअर कोर्ट को दिया जाता है ताकि लीगल एक्शन को रोका जा सके। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है return of income is submitted under which section of the income tax act. तो जो रिटर्न ऑफ इनकम किस इनकम टैक्स एक्ट के थ्रू सबमिट किया जाता है? तो ऑप्शन में है सेक्शन 138(1, सेक्शन 142, सेक्शन 139, सेक्शन 129। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सेक्शन 139। ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा यहाँ पर इसका राइट आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 53 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 53 में पूछा गया है national knowledge commission was headed by dash. तो जो नेशनल नॉलेज कमीशन है वो उसका हेड कौन है? हेडेड बाय डैश लिखा गया है। तो ऑप्शन में है अशोक गांगुली, पी बलराम, सैम पिट्रोडा, दीपक नायर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 3 सैम पिट्रोडा। जो नेशनल नॉलेज कमीशन है हेडेड बाय सैम पिट्रोडा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 54 में पूछा गया है, which of the following is the apex body in the area of teacher education in India. तो टीचर एजुकेशन के लिए सबसे बड़ा जो एपेक्स बॉडी कौन सा है इंडिया में, ठीक है। तो ऑप्शन में दिया गया है यूजीसी, निपा, एनसीईआरटी, एनसीटीई, ठीक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका राइट आंसर है जो टीचर एजुकेशन के लिए एपेक्स बॉडी है वो क्या है, वो एनसीटीई है, ठीक है। एनसीटी, एनसीटीई का फुल फॉर्म क्या होता है, national council for teacher education, जिसे 1995 में इसकी, इसको एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। तो एनसीटीई क्या है, इंडिया में एपेक्स बॉडी है टीचर एजुकेशन के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 55 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 55 में पूछा गया है, the idea of four pillar of education was suggested by dash. तो एजुकेशन में जो फोर पिलर के आइडिया हैं वो किससे सजेस्ट किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर फोर पिलर क्या है ये हमें पहले जानना होगा। तो फोर पिलर क्या है, फोर पिलर है learning to do, learning live together, learning to be, learning to know. तो ये है चार पिलर। और ये जो सजेस्ट किया गया था ऑप्शन में है यूनिसेफ, यूनेस्को, यूनिट्रर, यूएनडीपी, ठीक है। तो ये सजेस्ट किया गया था फोर पिलर सिस्टम यूनेस्को के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा आपका राइट आंसर। और यूनेस्को का हेड कहाँ पर है, यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो है पेरिस में, पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है, यानी कि फ्रांस में, ठीक है। तो समझ में आया फोर पिलर जो एजुकेशन इसे किसके द्वारा सजेस्ट किया गया था, यूनेस्को के द्वारा सजेस्ट किया गया था। तो ये थे कुछ 55 क्वेश्चन जो कि एजुकेशनल एंड जनरल अवेयरनेस के ऊपर बेस्ड थे और ये previous year IGNOU B.Ed entrance exam में पूछे गए थे। तो आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए and my study time YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप इसी तरीके से और भी इन्फॉर्मेटिव एंड नॉलेजेबल कंटेंट देखना चाहते हैं तो आप ये जो प्लेलिस्ट है इसे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको IGNOU B.Ed से रिलेटेड सभी क्वेश्चन मिल जाएंगे। Thank you.